हेलो एवरीवन, मेरा नाम नेहा है और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं cultivation of spinach and amaranthus. ठीक है, हम लोग आज किसकी खेती करने वाले हैं, खेती के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हम लोग डिस्कस करने वाले हैं पालक और चौराई की खेती के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और वीडियोज़ अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके लिए एक और न्यूज़ है, अगर आप हमारे एफसीआई कोर्स को ख़रीदना चाहते हैं तो आप हमारे हमारे व्हाट्सएप नंबर पे हमें मैसेज करें, जिसमें कि आपको केवल ट्रिपल नाइन में आपको हम प्रोवाइड करवा रहे हैं video lecture plus PDF, e books भी प्रोवाइड कराएंगे और हम जो है कि प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं वो हम आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराएंगे। तो जुड़िए हम हम हमारे एफसीआई कोर्स से और अपने <clears throat> एग्ज़ाम की प्रिपरेशन अच्छे से करिए। तो चलिए आज की हम वीडियो शुरू करते हैं। आज का हम लोग पढ़ने वाले हैं पालक के बारे में। तो पालक की Cultivation के साइंटिफिक Cultivation के बारे में जब हम लोग पढ़ेंगे तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कैसे कैसे हम पालक की खेती करते हैं, ठीक है, क्या क्या चीज़ें उसमें बीमारियाँ लगती हैं, क्या क्या चीज़ें उसके लिए इफ़ेक्टिव हैं, क्या क्या फैक्ट्स उस पालक से रिलेटेड हैं। तो ये सब सारी चीज़ें हम आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक और चीज़ हमने आ, आपके लिए जो है लगभग मैक्सिमम फैमिली कवर कर ली है। जैसे कि मैंने कवर कर ली है कुकुरबिटेसी फैमिली कवर कर ली है, फिर क्रूसीफेरी कवर कर लिया है, फिर उसके बाद मैंने सोलिनेसी कवर कर लिया है, मालवेसी फैमिली कवर कर लिया है, तो और हम जो है कि बल्ब क्रॉप्स भी कवर कर लिए हैं। तो आप जाके वीडियो प्लेलिस्ट से ज़रूर देखिए उन सब सारी जितनी भी हमारी सब्जियां हैं उनकी Cultivation को आप वहाँ से जाके कवर कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पालक है, पालक का साइंटिफिक नेम होता है बीटा वुल्गारिस लिनस और क्रोमोसोम नंबर होते हैं two N is equals to eighteen. तो क्रोमोसोम नंबर हो गया अट्ठारह। पालक का साइंटिफिक नेम हो गया बीटा वुल्गारिस लिनस। सीज़न पूछेंगे, सीज़न की बात करेंगे हम लोग कि किस सीज़न में उगाया जाता है। तो नॉर्मली ये विंटर क्रॉप है, ठीक है। तो इसको <clears throat> उगाने के लिए हम क्या करेंगे, ड्राई सीज़न, ठीक है, प्लस विंटर से विंटर क्रॉप है तो इसको हम जो है कि विंटर में भी उगाते हैं, समर में भी उगाते हैं। तो हम बात करेंगे कि किस वैरायटी में जो मोस्ट डोमिनेटिंग है उसको उसकी बात करेंगे। तो ये हम जो है दिसंबर से अप्रैल में इसको उगाते हैं। प्रोटेक्टेड Cultivation हम अगर हम करते हैं तो वो रेनी सीज़न में भी हम उगा सकते हैं, जिसमें कि मई से दिसंबर तक इसकी टाइमिंग होती है। अगर हम वैरायटी की बात करेंगे तो वैरायटी जो हो जाएगी हमारी, वैरायटी सबसे पहले वैरायटी हो जाएगी ऑल ग्रीन, दूसरी वैरायटी होगी पूसा ज्योति, तीसरी वैरायटी होगी पूसा भारती, चौथी वैरायटी हमारी हो जाएगी पूसा हरित और पांचवी जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटी है ये हमारी वैरायटी हो जाएगी जॉबनर ग्रीन, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे। पूसा ज्योति और जॉबनर ग्रीन हमारी जो है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटीज़ हैं। इनकी फिगर हम जो है कि देखेंगे लास्ट में, इनके <clears throat> आगे चलते हैं। तो जो हमारी पालक है, पालक जो है विटामिन ए का रिचेस्ट सोर्स है। पालक और विटामिन सी के लिए ये रिचेस्ट सोर्स है। कहते हैं ना कि विटामिन ए की कमी हो गई तो लीफी वेजिटेबल्स लीजिए, ठीक है, पत्तेदार सब्जियां लीजिए, तो ये हमारे विटामिन ए के रिच सोर्स हैं। अगर हम बात करेंगे कि ये टॉलरेंट टॉलरेंस मतलब टॉलरेंट कर सकती है, टॉलरेट कर सकती है सलाइन सॉइल को। जो हमारी पालक है वो सलाइन सॉइल को टॉलरेट कर सकती है, मतलब सलाइन सॉइल में भी उगाई जा सकती है। ये जो है कि हमारी बीट रूट और शुगर बीट से बहुत ज़्यादा सिमिलर हैं ये जो हमारी पालक है, ठीक है। और अगर हम बात करेंगे पालक जो है ऑक्सैलिक एसिड कंटेन करता है। अच्छा, पालक की फैमिली के बारे में मैंने नहीं बताया, तो पालक की फैमिली के बारे में हमें आप कमेंट करके बताइए कि पालक की फैमिली क्या होती है। तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि पालक की फैमिली क्या होती है, पालक की फैमिली का नाम क्या है, ठीक है, किस फैमिली से पालक रिलेट करती है, ठीक है। चलिए <clears throat> आगे डिस्कस करते हैं हम लोग। तो पालक है, पालक क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप है। पालक जो है क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप है और विंड से जो है कि ये पॉलिनेशन इसका विंड में मतलब कॉमन है। अगर हम बात करेंगे कि फ्रूट कितने, एक फ्रूट पालक का एक फ्रूट दो से तीन सीड लेता है, तो दो से तीन सीड मतलब उसमें रहते हैं जो पालक की एक, पालक का एक फ्रूट होता है। बात करेंगे कि मेथड कौन सा होता है सोइंग का, तो लाइन सोइंग जो है पालक में बेस्ट होता है हमारा Cultivation के लिए, सोइंग के लिए। पालक ऐसे तो ऐसे तो सिंगल कहते हैं ना कि एनुअल क्रॉप है, ठीक है, मतलब annual crop in the sense कि एक साल में ये उगा के काट लिया जाएगा। बाइनियल क्रॉप तब होगी जब इसके लिए सीड प्रोडक्शन करेंगे, ठीक है, यहाँ पे सीड प्रोडक्शन होगा। जब यहाँ पे हम सीड प्रोडक्शन की बात करेंगे तो यहाँ पे ये बाइनियल क्रॉप में आ जाएंगी पालक हमारी। इसी तरह हमारी प्याज भी होती हैं। प्याज के लिए एज आप बल्ब की तरह यूज़ करेंगे तो वो जो है कि हमारी एनुअल क्रॉप हो जाएंगी, और अगर आप सीड प्रोडक्शन करेंगे तो वहाँ पे बाइनियल क्रॉप हो जाएंगे। बाइनियल मतलब दो साल के लिए जब उसको उगाते हैं या दूसरे साल में जब उसकी प्रोडक्शन हम लेते हैं, यील्ड लेते हैं, तो वो हो जाएगी हमारी बाइनियल क्रॉप। सॉइल की बात करेंगे तो ये किसी तरह की भी सॉइल होनी चाहिए, बस इसमें जो है कि पानी की पानी वाटर लॉगिंग नहीं होनी चाहिए और हमारी ड्रेनेज सिस्टम अच्छी होनी चाहिए। तो सैंडी लोम एलुवियल सॉइल जो है कि हमारी अच्छी होती है हमारी पालक के लिए। एसिडिक सॉइल नहीं होनी चाहिए पालक के लिए, एसिडिक सॉइल में पालक हमारी अच्छी यील्ड नहीं देंगी, ध्यान रखेंगे एसिडिक सॉइल में नहीं देंगी, जबकि सलाइन सॉइल के लिए ये टॉलरेट कर सकते हैं सलाइन सॉइल को। अगर हम बात करते हैं पीएच की, तो पीएच कितना होना चाहिए, तो पीएच हमारा छः से सात के बीच में होना चाहिए और हमारी जो सॉइल है वो हमारी वाटर लॉगिंग और <clears throat> बैड ड्रेनेज सिस्टम नहीं होना चाहिए, ठीक है। और हम बात करते हैं कि स्पेसिंग कितना होना चाहिए, तीस सेंटीमीटर वाइड फरो होने चाहिए, ठीक है। और हमारा जो है कि <clears throat> फिफ्टी से eighty centimetre drip irrigated plots में हम इसको डिवाइड करते हैं। अगर हम बात करेंगे कि मल्टी हार्वेस्टिंग अगर क्रॉप हम बना रहे हैं, मल्टी हार्वेस्टिंग प्लॉट बना रहे हैं, तो वहाँ पे हमारा जो है कि पाँच सेंटीमीटर डिस्टेंस होना चाहिए हमारे फरोज़ में, और हम बीस सेंटीमीटर के उस पर हम उसको लगाएंगे वहाँ पे। अगर हम बात करते हैं कि लाइन सोइंग में, ठीक है, लाइन सोइंग की अगर हम बात करेंगे तो आ, हम जो है कि इसमें लाइन सोइंग इसीलिए करते हैं ताकि हम जब मल्टीपल हार्वेस्टिंग लेंगे ना, मल्टीपल कटिंग लेंगे, तो हम जो है कि एक साइड से लें और हमें उसे काटने में कोई भी परेशानी ना फेस करनी पड़े। तो लेकिन हम जो है कि ब्रॉडकास्टिंग भी लोग कर देते हैं, ठीक है। आइसलैंड में जो है कि मोस्टली ब्रॉडकास्टिंग ही करते हैं, छिड़काव कर देते हैं, ठीक है, हाथ से छिड़काव कर देते हैं। But line sowing is the best method. आगे चलते हैं, अगला कोई अगला है हमारा शोइंग टाइम। शोइंग टाइम तो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है, जनवरी टू मार्च, और हम जो है कि दिसंबर से अप्रैल तक कर लेते हैं। जो भी हम जो है कि सीज़न कौन सी चूज़ करते हैं कि कब हम पालक कल्टीवेट करना चाहते हैं, है ना, हम अपने सीज़न के हिसाब से उसे देख लेंगे। अगर हम बात करते हैं कि रेनी सीज़न में, तो रेनी सीज़न में क्या होगा, रेनी सीज़न में जो है कि हम राउंड द ईयर प्रोड्यूस करते हैं, प्लस कल्टी प्रोटेक्टेड Cultivation करेंगे, ठीक है। और हम सीड रेट की बात करेंगे। आप अगर हम सीड रेट की बात करते हैं तो सीड रेट हमारा हो जाएगा तीस से चालीस के जी पर hectare. Seed rate, seed rate अगर रिक्वायर्ड कितना होता है तो ये होगा तीस से चालीस सीड के जी सीड पर हेक्टेयर। हाँ, एक चीज़ और होती है कि अगर पालक बोने से पहले एक रात उसको अच्छे से पानी में भिगा देते हैं, ठीक है, अच्छे से पानी में भिगा देते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि सीड जर्मिनेशन रेट अच्छी होती है, ठीक है। और हम जो है कि सॉइल प्रिपरेशन की बात करेंगे तो दो से तीन बार हम जो है कि सॉइल को अच्छे से खेत की जुताई करके, ठीक है, उसमें जो है कि फरोज़ और बेड अच्छे से हम उसको बना लेंगे। ये होगी हमारी सॉइल की प्रिपरेशन के लिए। ट्रांसप्लांटिंग अगर हम लेते हैं तो उसमें क्या होता है कि ट्रांसप्लांटिंग लेने में हम क्या करते हैं कि वहाँ पे हमारी जो फसल है वो अच्छी आ, कहते हैं ना कि यील्ड जल्दी हो जाएगी, है ना, मार्केट कवर हम जल्दी से कर पाएंगे अगर हम ट्रांसप्लांटिंग करते हैं किसी भी सॉइल में। तो यहाँ पे बोला है कि sowing of seeds should be done in two to three deep line and covered line with fine soil as well as powdered cow dung और फॉर्मयार्ड मैन्योर। तो यहाँ पे बोल रहा है कि अगर हम ट्रांसप्लांटिंग के लिए करते हैं तो वहाँ पे जो है कि फाइन टिल्थ होनी चाहिए, प्लस हमारी जो सॉइल है वहाँ पे हम जहाँ पे कल्टीवेट कर रहे हैं वहाँ पे आ, कहते हैं ना कि ज़्यादा डीप या फिर कहते हैं ना ज़्यादा लोमी सॉइल नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा मिट्टी थोड़ी भुरभुरी होनी चाहिए ताकि वहाँ पे हम अच्छे से बिना रूट को डैमेज करे हम वहाँ से उसको ट्रांसप्लांटिंग के लिए निकाल सकें।
ठीक है। और हम जो है कि मॉइस्चर तो हमें पता ही है कि लीफी जितनी भी ग्रीन वेजिटेबल्स होती हैं उनके लिए पानी कितनी ज़रूरत होती है, पानी बहुत रिक्वायरमेंट होता है उसके लिए। और हम बात करेंगे इरिगेशन के लिए, तो बोल रहा है कि dry season crop need more frequent irrigation. जैसे जो भी अगर हम ड्राई सीज़न में काम करें ना, सूखे मौसम में अगर हम लगा रहे हैं, palak ki kheti कर रहे हैं, तो वहाँ पे हमें दो से तीन दिन के इंटरवल पे करनी चाहिए। और हम कह सकते हैं कि लाइट इरिगेशन हमें जल्दी जल्दी करनी चाहिए और हमें वहाँ पे देखना चाहिए कि ड्रेनेज की प्रॉब्लम ना हो, है ना, पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए इरिगेशन में। और हम क्या करेंगे, हम क्या करते हैं कि कोई भी पानी जो है ना वो गंदा पानी, गंदा इन द सेंस कि कुछ भी ऐसे ही नहीं पानी फेंकने में, पानी जो है कि क्लीन होना चाहिए वहाँ पे, है ना। कोई भी अदर लीव्स या फिर कहते हैं कि कोई भी अदर आ, कुछ भी ऐसे हार्मफुल केमिकल्स वगैरह कुछ नहीं होने चाहिए। वहाँ पे क्या होता है कि जो क्वालिटी होती है हमारी लीफ की, पालक की लीफ की, वो बहुत ही बेकार हो जाती है, ख़राब हो जाती है। अगर हम बात करते हैं प्रोटेक्टेड Cultivation की, तो प्रोटेक्टेड Cultivation पालक की जो हम बात करेंगे तो हम वहाँ पे क्या करते हैं कि ड्रिप इरिगेशन की फैसिलिटी प्रोवाइड कराते हैं प्रोटेक्टेड Cultivation में। आगे चलते हैं, आगे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि इंटरकल्चरल ऑपरेशन क्या क्या होता है। हमको क्या होता है कि हमारी जो पालक में होती है, जितने भी जितने ज़्यादा हम मॉइस्चर देंगे, है ना, जितना ज़्यादा मॉइस्चर होता है वहाँ पे वीट की, कहते हैं ना कि वीट की उगने की जो प्रोबेबिलिटी है वो ज़्यादा बढ़ जाती है ना, क्योंकि उन्हें भी प्रॉपर इन्वायरमेंट मिल रहा है, उनको फेवरेबल कंडीशन वहाँ पे मिल रही है उगने के लिए। तो हम क्या करते हैं, कुदाली और जो है कि खुरपी की हेल्प से जितने भी हमारे वहाँ पे वीड होते हैं उनको वहाँ से निकाल देते हैं, ठीक है। और हम क्या करते हैं कि प्रॉपर एरेशन के लिए हम जो है कि एक कुड़ाई ज़रूर करते हैं, उसमें निराई कुड़ाई ज़रूर करते हैं, ताकि जो है कि हमारा आ, कहते हैं ना कि एयर का जो एयर सर्कुलेशन है मिट्टी में वो अच्छा हो। और हम बात करेंगे मैन्योरिंग की, तो मैन्योर हम कितना देंगे, तो इसमें बोल रहा है कि पंद्रह से बीस टन जो है फर्म यार्ड मैन्योर हम देंगे, ठीक है। और हम जो, जो है कि पाँच टन वर्मी कंपोस्ट भी देंगे, प्लस जो है कि हम <clears throat> आ, क्या करेंगे कि जितने भी फर्टिलाइज़र हैं ना, नाइट्रोजन हम इसमें ज़्यादा नहीं देते हैं। नाइट्रोजन क्या करता है, हमारी लीफ की क्वालिटी को डिस्टर्ब करता है, ठीक है, लीफ की क्वालिटी को डिस्टर्ब करता है, प्लस इसकी स्टोरेज लाइफ को ख़राब करता है। तो ये जो है कि सेल्फ लाइफ ख़राब करता है हमारा नाइट्रोजन, तो नाइट्रोजन ज़्यादा नहीं देंगे हम अपने खेतों में, इस बात का ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं, अगला हम लोग डिस्कस करने वाले हैं डिजीज़ एंड इट्स कंट्रोल के बारे में, ठीक है। तो कौन सी डिजीज़ ज़्यादा करती है, तो डैम्पिंग ऑफ लीफ स्पॉट और एंथ्रेक्नोज जो है हमारी लीफ को बहुत ही बैडली इफेक्ट करती हैं, और हमारी यील्ड तो जाहिर सी बात है, लीफ अच्छी नहीं तो यील्ड भी अच्छी नहीं। तो हम क्या करते हैं कि जैसे ज़्यादा से ज़्यादा बैलेंस फर्टिलाइजेशन देंगे उसमें, और नाइट्रोजन जो है कि हम कम ही देंगे उसमें। बाविस्टीन हम लोग शुरू में यूज़ कर सकते हैं बाविस्टीन, लेकिन लास्ट मतलब जब हमें हार्वेस्ट करना है उससे उसके आसपास हम नहीं देते हैं। इससे क्या होता है कि हमारा कंज्यूमर का हेल्थ इफेक्ट होता है, बाविस्टीन का जो साइड इफेक्ट होगा वो हमारी पत्तियों में आ जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि मार्केट से जो हम पत्तियाँ लाते हैं या पालक जो लाते हैं हम, उसमें क्या होता है कि जितने भी कहते हैं ना फर्टिलाइज़र या फिर जितने भी हम लोग पाउडर का छिड़काव किए रहते हैं, वहाँ से उसकी स्मेल आती है ना, वो स्मेल हटती नहीं, कितना भी आप उसको धुल लो। तो बवेस्टीन और या फिर जो भी जितने भी हम कर रहे हैं ना, वो हार्वेस्टिंग से कम से कम एक महीने पहले दिया जाना चाहिए, ताकि हमारी जो उसमें उसकी जो कहते हैं ना कि गंध है वो ना आए, हमारे पत्तियों में तक मतलब छिड़काव का वो ना रह जाए। ये रही हमारी डिजीज़ कंट्रोल की डैम्पिंग ऑफ लीफ स्पॉट, ये हमारे जो है कि यील्ड को अफेक्ट करते हैं। हार्वेस्टिंग की बात करेंगे तो फर्स्ट कटिंग जो है, पहली कटाई हम जो है कि 35 से 40 दिन बाद कर लेते हैं। और हम क्या करते हैं कि एक चीज़ का ध्यान रखते हैं कि पत्तियाँ <clears throat> tender stage में हो और सकुलेंट हो, है ना, बहुत ही थोड़ी सी मैच्योर रहनी चाहिए। अगर मैच्योर नहीं है तो उनकी सेल्फ लाइफ बहुत ही कम होती है और वही जो है कि सड़ना गलना शुरू हो जाती हैं। प्लस क्या करते हैं हम लोग, आ, पालक की चार से छः कटिंग लेते हैं, है ना, चार से छः कटिंग लेंगे और हम क्या करते हैं कि लीफ में, लीफ को जो है कि बंडल्स में बांध करके और हम जो है मार्केट के लिए उसको सेंड कर देते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि अगर हमारी जैसे कि सिचुएशन अच्छी नहीं है और हम जो है कि पालक को क्या करते हैं कि जड़ सहित उखाड़ के भी हम जो है कि वहाँ पे बेच देते हैं, है ना। तो ये होता है अपरूटिंग। आगे हम चलते हैं, अगला है इंटरक्रॉपिंग। तो इंटरक्रॉपिंग हम पालक में क्या कर सकते हैं, तो हम जो है कि कोकोनट प्लांटिंग हम कर सकते हैं पालक में। और हम जो है कि आ, कहते हैं कि ड्राई सीज़न में हम अरेका नट की भी प्लांटिंग कर सकते हैं, अरेका नट प्लांटेशन भी कर सकते हैं पालक के साथ। इसमें बोल रहा है कि रुपीज़ क्या है, बोल रहा है कि पर एकड़ इक्कीस हज़ार पर एकड़ जो है कि दो मंथ के पीरियड में हम इनकम लगभग ले सकते हैं एक से डेढ़ लाख पर हेक्टेयर सीज़न में जो है कि हम पालक के इंटरक्रॉपिंग जब हम करेंगे। अगर हम बात करते हैं कि यील्ड की, तो एक सिंगल हार्वेस्ट में, सिंगल हार्वेस्ट में हम जो है कि सिंगल हार्वेस्ट में हम लेते हैं आठ से सौ कुंटल पर हेक्टेयर। तो हम जो है कि अगर एक सिंगल हार्वेस्ट से ले रहे हैं तो ये इसी को हम एट्टी को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं फोर से, तो ये हो जाएगा तीन सौ बीस, ठीक है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा लगभग उतना, चार से छः अगर हम ले रहे हैं हार्वेस्ट वहाँ से, तो वो हमारा उसी के हिसाब से जो है कि यील्ड भी होगी। तो जैसे लास्ट में शुरू की यील्ड सबसे अच्छी होगी, फिर उसके बाद सेकंड यील्ड अच्छी होगी, फिर थर्ड थोड़ी सी कम, चौथी थोड़ी सी कम, ऐसे करते करते लास्ट में यील्ड थोड़ी सी कम होने लगती है। ये भी चीज़ ध्यान रखेंगे। अगला हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि जो लीव्स हैं, जो वैरायटीज़ हैं, उसकी कैसे कैसे होती हैं हमारी पालक की। तो ये है हमारा पालक मधुर, ठीक है। ये हमारी एकदम कहते हैं ना शाइनी होती हैं, प्लस एकदम ग्रीन, लाइट ग्रीन कलर की होती है, प्लस शाइनी होती हैं। पत्ते जो है इसके बहुत ही चमकदार होते हैं। तो यहाँ पे आप देख लीजिए पालक ये मधुर है, पालक मधुर।
ठीक है। और ये भी हमारी दूसरी वैरायटी है इस पालक की, तो ये पालक मधुर हो गई और एक ये वैरायटी हो गई। अगला है हमारा वैरायटी जो है, ये जो है वेजिटेबल है, लीफी वेजिटेबल। ये क्या होता है, ये कांटेदार पालक होती हैं। इनकी जो खासियत क्या होती है, ये इनकी जो खासियत होती है, है ना, पालक हमारे जिसे कहते हैं ना कि खारे होते हैं, ठीक है, खारे होते हैं हमारे पालक ऑक्सैलिक एसिड की वजह से, है ना, खारे होते हैं। और हमारा जो है कि ये जो कांटेदार पालक है, कांटेदार पालक जो है खारे नहीं होते हैं ना, इसमें जो खारापन होता है वो नहीं होता है। प्लस ये नॉर्मल पालक से ज़्यादा टेस्टी होते हैं जो कांटेदार पालक होते हैं, ठीक है। तो अगर कोई इंटरेस्टेड है तो कांटेदार पालक जाए स्टोर से ख़रीद कर लेकर आए और उसको उगाए, है ना, और उसको देखे, उसकी जो खासियत है उसे वो पका के खाने के बाद ही समझ आएगी। तो ये है हमारे कांटेदार पालक, है ना। नॉर्मल जो पालक होती है उससे इनकी लीव्स भी अलग होती हैं, ठीक है। फिर प्लस छोटे छोटे कांटे भी होते हैं इस पालक में, बट टेस्टी उससे ज़्यादा होती है। तो आगे चलते हैं, आगे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं चौराई की खेती के बारे में। तो चौराई की खेती के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो हम लोग आज देखते हैं कि क्या है और इसकी। तो पहला है इसका Amaranthus स्पीसीज लीनस। तो Amaranthus की अलग अलग स्पीसीज हैं, तो इसलिए स्पीसीज हो गई। और हमारा Amaranthus को चौराई भी बोलते हैं। और फैमिली जो है Amaranthus की ये होती है हमारी <clears throat> एमरेंथिएसी। और हम बात करते हैं कि Amaranthus ये जो है ना, ये Amaranthus जो होती है ये 64 तो मान लीजिए कि ये एक वैरायटी है, बट अलग-अलग वैरायटी में ना ये जो 64 है ये हमारे टेट्राप्लॉइड्स वाले की बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे। तो Amaranthus की जो वैरायटी है वो 34 भी होती है, 32 भी होती है। ये सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे। और क्वेश्चन अगर पूछ रहा है तो किस सेंस में पूछ रहा है, किसके लेवल में पूछ रहा है, इस बात का ध्यान रख के हम लोग आंसर देंगे इसका। और ओरिजिन जो है चौराई की ओरिजिन मानी जाती है हमारी इंडिया ही, ठीक है। तो इसके फैक्ट हम लोग, इसके जो चौराई के फैक्ट्स हैं वो हम लोग लास्ट में देखेंगे। अभी भी हम लोग वैरायटी, सॉइल और ये सब सारी चीज़ें नॉर्मल जो डिस्कशन है वो हम लोग कर लेंगे यहाँ पे। तो वैरायटी जो है कि को वन है, को सी ओ टू है, फिर सी ओ थ्री है, फिर सी ओ फोर है, सी ओ फाइव है। ये Amaranthus की हमारी नॉर्मल वैरायटीज़ होती हैं। सॉइल की बात करेंगे तो जो है कि हमारा अच्छा खासा ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए, प्लस हमारी हाँ लोमी सॉइल होनी चाहिए, प्लस एसिडिक सॉइल भी हमारी Cultivation के लिए सुटेबल होती है। और हमारी जो है कि वार्म क्लाइमेट भी सूटेबल होता है Amaranthus की Cultivation के लिए, ठीक है। पानी थोड़ा कम चाहिए होता है इसके लिए। आगे चलते हैं, इसको पुअर्स मैन लीफी वेजिटेबल भी बोलते हैं, है ना, गरीबों की पत्तेदार सब्जी भी बोलते हैं इसको हम लोग। अगर हम बात करेंगे कि सीज़न एंड सोइंग की, तो सोइंग जो है कि हमारा सोइंग हम करते हैं पूरे साल कर सकते हैं इसकी सोइंग, ठीक है, क्योंकि ये ऐसा कुछ भी इसके लिए रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ठीक है। इसकी सोइंग के लिए ये कभी भी कैसे भी उग सकती है, इसके लिए कोई ऐसा खासा वो नहीं है, बहुत ही रेजिस्टेंस है और बहुत ही अच्छी सब्ज़ी है ये, है ना। नॉर्मली लोग खाते नहीं हैं बट बहुत ही आ, कहते हैं ना कि इसको इसके न्यूट्रिशन बहुत न्यूट्रिटिव ये है जो हमारी ये सब्ज़ी है। जो सीड रेट की बात करेंगे अगर हम तो सीड इसके जो बहुत ही छोटे होते हैं, बहुत छोटे सीड होते हैं और हमारे ढाई के जी पर हेक्टेयर में ही पूरी ब्रॉडकास्ट करके हम जो है कि यूज़ कर सकते हैं। <clears throat> सीड के साथ मिक्स करके भी हम इसको फेंकते हैं क्योंकि छोटे होते हैं, इनके जो सीड होते हैं ये बहुत छोटे होते हैं। प्रिपरेशन की बात करेंगे कि प्रिपरेशन कितना होगा, फील्ड का कैसे होगा, तो फाइन टिल्थ बनाएंगे प्लस जो है कि हमारा साइज़ जो होगा हमारे बेड का वो दो गुड़े एक सौ डेढ़, दो गुड़े डेढ़ मीटर की साइज़ होनी चाहिए। प्लस जो है कि हमारे स्पेसिंग जो है सीडलिंग में पंद्रह जो है कि हमारे बारह से पंद्रह सेंटीमीटर होनी चाहिए जर्मिनेशन के बाद। अगर हम बात करेंगे इरिगेशन की, इरिगेशन कितना होगा, तो इरिगेशन जो है कि हमारा वीकली इंटरवल पे करेंगे, ठीक है। जर्मिनेशन के बाद नॉर्मली हमारे इसके लिए ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, पर पानी अगर है तो अच्छी Cultivation आपको मिलेगी, बट ये पानी के बिना भी अच्छे से ग्रो करते हैं। आगे चलते हैं, फर्टिलाइज़र की बात करेंगे तो फर्टिलाइज़र की एप्लीकेशन में हमारा जो है कि लगभग फॉर्म यार्ड मैन्योर हम जो है कि पच्चीस टन देंगे, पच्चीस टन पर हेक्टेयर, और एजोस्पिरिलम दो के जी, फॉस्फोबैक्टीरिया हमारा दो के जी पर हेक्टेयर प्लस नाइट्रोजन पचहत्तर के जी, पोटास पच्चीस के जी और जो है कि हम जो है कि इसमें एप्लीकेशन फर्टिलाइज़र की करेंगे। तो पचहत्तर के जी नाइट्रोजन प्लस जो है कि पच्चीस के जी पोटास जो है कि पर हेक्टेयर के हिसाब से हम इसको देंगे। अगर हम बात करते हैं कि पेस्ट कौन कौन से लगते हैं हमारे Amaranthus में, पेस्ट कौन कौन से लगते हैं, तो लीफ ईटिंग कैटरपिलर्स लगते हैं। प्लस हमारे जो है कि इनको कंट्रोल करने के लिए हम जो है कि कार्बा कार्बा कार्बाइल का यूज़ करते हैं वेटेबल पाउडर के फॉर्म में। अगर हम बात करते हैं कि लीफ स्पॉट को कैसे कंट्रोल करते हैं, तो कार्बेंडाजीन हम जो है कि यूज़ करते हैं इसको कंट्रोल करने के लिए सल्फेट के साथ, ठीक है। Spraying of sulphate can be avoided. हम जो है इस सल्फेट को जो है कि अवॉइड करते हैं इसको छिड़काव के लिए, because sulphate जो है हमारे आ, ये जो ग्रीन पत्ते होते हैं उनके लिए नुकसान पहुंचाते हैं। प्लस हमारे जो है कि फाइटोटॉक्सिन्स भी होते हैं जो सल्फेट होते हैं ना, प्लांट के लिए टॉक्सिन भी होते हैं। हार्वेस्ट की बात करेंगे तो हम हार्वेस्ट जो है कि लीफी लीफ अगर हम हार्वेस्ट करते हैं लीफी टाइप तो 25 दिन बाद कर सकते हैं सोइंग के। अगर क्लिपिंग टाइम क्लिप करके करते हैं तो वो 10 दिन के बाद ही हम जो है कि क्लिपिंग कर सकते हैं। 25 के बाद हम 25 दिन के बाद हम हार्वेस्ट लीफ कर लिए, फिर उसके बाद क्लिप करके हम इसको यूज़ कर सकते हैं। क्लिपिंग में जो है कि 30 टन पर हेक्टेयर हमें मिलता है। अगर ग्रेन टाइप की बात करेंगे तो ग्रेन जो टाइप होता है वो जो होता है सी ओ फोर, जो कि टू पॉइंट फोर टन, मतलब समझ लो ढाई टन ग्रेन्स जो है हमारे ये देते हैं।
और हमारी ग्रीन लीफ भी आठ टन ग्रीन लीफ भी देते हैं। ये जो हम ग्रीन अगर ग्रीन में अगर हम लेते हैं हम अपने चौराई से, चौराई की जो ग्रीन्स होती है वो हम सीरियल्स की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, सीरियल्स की तरह भी यूज़ कर सकते हैं और ये जो बहुत ही न्यूट्रिटिव भी होते हैं। तो हम इनके आ, कुछ फैक्ट्स भी देख लेते हैं। हमारे जो Amaranthus है, ठीक है, जो चौराई है उसके फैक्ट्स भी देख लेते हैं। तो <clears throat> इसको सबसे पहले तो बोलते हैं पुअर मैन्स लीफी वेजिटेबल, है ना। पुअर मैन्स वेजिटेबल किसे कहते हैं हमें कमेंट करके बताइए, पुअर मैन्स वेजिटेबल किसे कहते हैं। और पुअर मैन लीफी वेजिटेबल तो हम बता ही दिए, Amaranthus को भी बोलते हैं। अगर हम बात करेंगे कि leaf leaves eaten as a vegetable and seed as a cereals, तो वेजिटेबल की तरह तो ये लीफ को लेते हैं, ये लेते हैं, प्लस सीड जो है सीरियल्स की तरह यूज़ करते हैं। शॉर्ट ड्यूरेशन है, हाँ ये बहुत ही कम टाइम में हो जाती है। प्लस जो है कि इनका जो edible area, edible per unit area होता है ना मैटर का, ये बहुत ज़्यादा होता है, है ना। ये जो है कि बंचेस में होते हैं ना, झाड़ियों की तरह होते हैं, बहुत अच्छी है ना इनकी जो कहते हैं ना कि अगर इनको प्रॉपर फेवरेबल इन्वायरमेंट मिल रहा है तो ये थोड़े से कहते हैं ना कि थोड़े से स्पेस में प्लस अच्छे से ये जो है कि उग सकते हैं, ठीक है। और बोल रहा है कि valuable vegetable for malnutrition in India, अगर बोल रहा है कि मल न्यूट्रिशन के हिसाब से ये बहुत ही वैल्यूएबल क्रॉप है। प्लस सी फोर वेजिटेबल भी है ये, ठीक है। सी फोर प्लांट्स कौन कौन से होते हैं इसे कमेंट करके हमें बताइए। सी फोर प्लांट्स जो कि आपको नॉर्मली अलग अलग Exams में पूछ लिए जाते हैं, तो उसे आप गूगल करिए या बुक से खोजिए, हमें कमेंट करके पहले बताइए कि सी फोर प्लांट्स कौन कौन से होते हैं। टाइप ऑफ फ्रूट, फ्रूट के कौन से टाइप होते हैं, तो ये होते हैं ग्लोमेरुलो, ग्लोमेरुल्स जो हैं ये इनके टाइप्स होते हैं। फ्रूट कौन, फ्रूट जो होता है वो क्या होता है, उट्रिकल्स, यूट्रिकल्स इसके फ्रूट्स होते हैं। और क्या है, वाटर लॉगिंग के लिए ससेप्टेबल है। प्लस जो है कि हमारे जो Amaranthus के ग्रेन्स होते हैं ये हमारे अदर सीरियल से ज़्यादा प्रोटीन रखते हैं। जो हमारे Amaranthus के सीड हैं, है ना, जो चौराई की सीड होती हैं, इनमें प्रोटीन ज़्यादा होता है। नॉर्मली कॉर्न से और अदर न्यूट्री सीरियल से इसमें जो प्रोटीन होता है वो ज़्यादा होता है। आइसोलेशन डिस्टेंस की बात करेंगे हम लोग, सीड प्रोडक्शन कर रहे हैं तो आइसोलेशन डिस्टेंस जो होती है वो हमारी जो है कि 400 मीटर के आसपास हो, 400 मीटर हम रखते हैं, आसपास नहीं 400 मीटर हम आइसोलेशन डिस्टेंस इसकी रखते हैं। वाइट रस्ट की बात करेंगे अगर हम लोग तो वाइट रस्ट जो है हमारा, वाइट रस्ट हमारा जो है कि मेजर डिजीज़ है Amaranthus का, ठीक है। वाइट रस्ट जो है कि हमारा इसका मेजर डिजीज़ है। सीड यील्ड की बात करेंगे तो सीड यील्ड जो है कि हमारा 200 केजी पर हेक्टेयर इसका सीड, 200 केजी पर हेक्टेयर इसका Cultivation हम पाते हैं सीड यील्ड अगर हम सीड की Cultivation करते हैं तो।
सीडो सीरियल की बात करेंगे तो pseudo cereals as a substitute for nutritive nutrient cereals. तो न्यूट्रिटिव तो है ही भाई, ठीक है, ज़्यादा इसमें न्यूट्रिशन मिलते हैं, तो इसलिए हम जो है कि सीडो सीरियल्स की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। और विटामिन ए में, विटामिन ए का रिच सोर्स भी है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो ये है हमारी चौराई की पूरी की पूरी फैक्ट्स और पूरी की पूरी हमारी चौराई की पूरी खेती के बारे में। तो कैसा लगा हमारा वीडियो आज का, हमें ज़रूर बताइए कमेंट करके। और आप हमारे डिफरेंट सोशल मीडिया पे भी हमसे जुड़ सकते हैं, जैसे टेलीग्राम। टेलीग्राम पे जितनी भी क्लासेस होती हैं, जितनी भी वीडियो अपलोड करी जाती हैं डेली की डेली, वहाँ पे आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती है। प्लस आपको जो है कि जितने भी आपके Exams आने वाले हैं उसके बारे में सारी जानकारी वहाँ पे आपको शेयर की जाती है। तो हमारे जुड़िए हमारे टेलीग्राम चैनल से, प्लस हमें आ, हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको लाइक करना है, शेयर करना है और वीडियोस अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.